तो एक नया वेब साइट या फिर एक नया ब्लॉग साइट कैसे गूगल पर रैंक करता है अगर आप लाइब प्राक्टिकल व्यू देखना चाहते हो तो इस वीडियो के साथ कम्प्लीट जूर जाओ आने वाले 15 मिनिट आपके लिए बहुत इंपोटेंट होड़े वाला है अगर आप इस वीडियो के कम्प्लीट देख पाते हो तो आपको जो नॉलेज मिलेगा ना तो डेफिनेटली आपकी ब्लॉगिंग केरियार में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है ठीक है मैं मेरा ही साइट को दिखाऊंगा कि कैसे एक नया साइट के अंदर मेरा मतलब ल से बड़ कितने देर तको वहां पर रैंक रहेगा साला कुछ जीटेल में बताऊंगा गूगल की रैंकिंग फैक्टर को मैं डिटेल में बताऊंगा और इसको जानने के लिए वीडियो का आपको अंग तक डेफिनेटली देखना पड़ेगा तो एक दम सुरुआत से सुरू पेज़ पर 27 में जाब करता हूं न्या लोग को सीखने के लिए मेरे चैनल के उपर आता है तो अगर आप इस चीज़ को असानी के साथ समझ पाते हो अच्छे से समझ पाते हो तब यस वीडियो को देखिये नहीं तो आप वीडियो को छोड़के जा सकते हो अगर आप वीड प्रजुनेंट आपको अंदर लग जागे कि हां कैसे हम लोग को हमारे साइट के ओपर काम करना है और कैसे हम अर्केसे हमलो का पॉस्ट को रैंक यास समय बात करूंगा यहां पर एक की वर डुशन रहागए कर सकते ह た यहाँ पर देखो आभी सेमसेंट दीखा रही है तो यहाँ पर थोड़ी दिर बात में इसको cm और होगे यहां पर रिएस प्यूंदिय्थ्रत्वरें तो सब्सक्रला कि पॉस्ट के अंदर यहां पे यह यह रहा मेरा पंस्ट सब्सक्रायों पेस तरह à award का ये post था मेरा यहाँ पर मैंने जो है आप लोग को दिखा आता हूं कि 2429 याने 25 के आसपास award का ये post था मेरा चलिए ये मेरा admin पैनल है wordpress का करो blogging.in का जिसके बारे मैं जिकर करते रहता हूं यहाँ पर देखो इसका date कब मैंने इसको publish किया था 22220 मतलब कि आज से एक महिना भी मतलब जो हो रही है अभी ठीक है आज जो है 20 तरीक ओके तो यहाँ पर देख लो कि इस post को मैंने publish किया था जब तब मैंने बहुत सारे वीडियो में इस बात को जीकेर किया था कि यह जो रैंक करी है भाई बहुत बहुत ही नीची ठीक है बाट आज मैं आपको बताऊंगा कि कहां पर यह चीजे रैंक कर रहा है सब सब पहले मैं देख लेता हूं कि इसके अंदर कितना ट्राफिक आया है मतलब यह साइट के अंदर सर्फ दो ही पोस्ट है मेरा आप देख सकते हूं कि एक पोस्ट मैंने किया था 19 तरीक को और सेकंड पोस्ट मैंने किया था 21 तरीक को उसके बाद कोई पोस्ट इसके अंदर है नहीं ठीक है तो यहाँ पर मैं एगेन चलता हूं मेरे अनलिक्स के उपर और आपको बता दूँ यहाँ पर देख सकते हूं कि मैंने जो आठरा तरीक से यहाँ पर फिल्टर करके रखा हूं यहाँ पर एक मिनिट यहाँ पर फेबराड यहाँ इनका ट्राफिक कितना आया है अभी तक कि यहाँ पर देख सकते हूं कि अलग अलग तरीके से सारे जगा से आया ऐसे नहीं कि एक ही जगा से है सोसल से आया डाइरेक्ट से आया और अर्गनिक सार्च से कितना आया यह सब से देखने वाली चीज है 238 का ट्राफिक मिरे को मिला और इन्होंने बाउंस रेट बहुत ही क लोगों को एक दिक्कत आती है मैंने कॉमेंट सेस्टन में बहुत सारे जगा देखा हूं लोग मिरे को गालिया देता है मतलब की मैं लोगों को ऐसे सिकाता हूं कि जैसे आप नया ब्लॉग स्टार्ट करें तो आपको क्या करना होगा आपको ना जैसे आप मान लिजे किसी पर आपने यहां पे ब्लॉग लिखे हो तो उस तरीके से आपको उस नीच के हिसाब से आपको जे फेस्बुक ग्रूप पे जाओ या फिर आप अधर्स जो सोसल मीडिया वहां पे जाओ और लोगों को सेयार करो लोगों को इंकरेज करो कि भाई देखो मेरा कैसा हुआ है य अवर्के मार्केटिंग करना पड़ेगा जब तक कि आप आपने साइट के मार्केटिंग नहीं करोगे तक आपके पास t Wassimams कहां से आएगा आफ लिखते through rate बहुत बढ़ी आये, average CTR 52%, CTR 52% मतलब बहुत बढ़ी आये, average position मतलब 13.6 का आया, ठीक है, तो यहाँ पे मेरे को जो थोड़ा सा impression कम मल दी है, इसकी budget से, मतलब budget क्या है, कि यहाँ पे भले मेरा मतलब जो है, जो मैं समझाना चाता हूँ, सीज को समझिए, उसकी main जो मतलब जो अर्थ है, जो meaning है, उसको समझिए, ठीक है, तो यहाँ पे analytics मैं एगें जाता हूँ, यहाँ पे सिर्फ पर सिर्फ 1125 मेरे पास traffic आया है, और AC traffic की बज़े से, यहाँ पे देखो, organic search भी आया है, social से भी आया है, जैसे कि मैं बता रहा था, लोग को यह कहना था, तो लोग को मैं समझाता हूँ कि भाई, आपको खुद को आपको सबसे पहले marketing करना पड़ेगा, तभी आप नजर में आओगे, Google के नजर में आओगे, और सारा कुछ जो आपका traffic धरे-धरे drive होता जाएगा, organic traffic क्यों drive हो है, इसकी बज़ा यहाँ पे देखो तकि मैंने social से traffic लिया हूँ, direct से traffic लिया हूँ, reference लिया हूँ, तब नहीं यहाँ आप organic traffic बना है, कि अगर आपका एक मतलब इस तरह का किसी भी एक niche के उपर blog आप start करते हो, तो आपको earning start होने में कुछ time लगेगा, definitely और मतलब कि अगर आप माल लेता हूँ, मैं माल लेता हूँ कि आपने आज site create किया हो, आज कल परसों में 3, 2, 30 आपने post डाल दिया हो, कि हमको लाखों में earning हो जाएगा part कि, मैं बता रहा हूँ कि पार दे को आपको कितना earning होगा, 10 पैसे, 20 पैसे, 25 पैसे में Indian currency की बात कर रहा हूँ, इस तरह के से earning होता है यार, तो इस गलत फ्हाम में मत रहो कि एक बार monetize हो जाए, तो हम यहाँ पर आमीर बन जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, आपको सबसे पहले काम करो, अगर आपका काम सही रहेगा ना, आपके अंदर traffic अना start हो जाएगा तो Google डेफिनेटल आपको approval देगा, ठीक है, उसके लिए कोई टेंसल लेने की बात नहीं है, डेफिनेटल आपको approval देगा, क्योंकि Google भी चाहता है कि नया creator हमारे पास आए, ताकि हम लोगों का भी business बड़े, ठीक है, तो चलिए मैं इसके लिए यहां पर word suggest open करके रखा हूँ, यहां से मैं India सार्च करता हूँ, ठीक है, तो यहां से मैं सार्च करूँगा India, और India सार्च करने के बाद मैं आपको दिखाऊँगा, इस keyword के उपर searches भले हम भले है या फिर नहीं है, यह चीज भी आप लोगों को द suggest के उपर, और यहां पर मैं क्या करूँगा, इस keyword को मैं करूँगा paste, और उसके बाद मैं यहां पर search के बटन के उपर करता हूँ, आपको पता लग जाएगा कि इस keyword के उपर कोई searches volume है या फिर नहीं है, ठीक है, तो देख सकते हो कि mobile से blogging कैसे करे, इस keyword के उपर 210 का searches volume है, ए इसका SEO difficulty देख सकते हो कि 6 है, पर difficulty देख सकते हो कि 1 है, और cost per click CPC बहुत जादा है, ठीक है, तो इस keyword था 210 भलियूम का keyword, आप मैं आपको दिखा रहा हूँ कि भाई, कहां पे मेरा चीजे रैंक कर रहा है, ठीक है, तो एगेन मैं आपको दिखाता हूँ कि कहां पे मेरा चीज फिल करता हूँ, और उसके बाद नीचे आता हूँ, यहाँ पे check sharp now बटन के उबर करता हूँ, click तो यहाँ पे मेरा sharp, मतलब check होना start हो चुका है, और यहाँ पे results हो चुका है, यहाँ पे देखो, mobile से blogging कैसे करे, अभी rank कर रहा है, 26 number page पे, अगर हम इसको, मतलब आपके number page पे चीजे rank कर रहा है, बहले मैंने, मतलब जो मेरा फूरान सब्सकाइबर है, जो मेरा फूरान भीवार से उन लोग को पता है, कि मैंने इस article को, मतलब मैंने publish किया था, तब यह 60 के आसपास, मतलब 60, number 60 के आसपास जो rank कर रहा था, धीरे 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 जैसे यहाँ पर traffic अना start हुआ है, जैसे traffic अना start हुआ है, धीरे धीरे इसका rank आगे जा रही है, ठीक है, और एक चीज मैं यहाँ पर clear कर दूँ कि अगर आपका एक article, Google की first page पर rank हो गया, so हो गया, मतलब ऐसे नहीं कि आज rank हो गया, कल down हो जागा, ऐसा कुछ बात नहीं है, आज अगर rank हो तो वो down होने में कम से कम 5-6 माहिने लगाएगा, तो इस 5-6 माहिने के अंदर आप इसको update करके अपडेट करके इसको जो है बहुत कुछ करके ठीक है, आप इससे बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हो, ठीक है, इस चीज को ध्यान में रखको, जब आपको देखना होगा कि यूट्यूब की बात करें, जैसे कि मैं यूट्यूब वीडियो की बात कर रहा हूँ, आज अभी अगर रैंक कर रहा है ना, तो 10 मिनिट के बाद रैंक डाउन हो जाता है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर लाइब रैंकिंग चलता है, और यहाँ पर लाइब नहीं है, आपको बहुत जादा वेनिवीड हो जाता है, तो इसलिए आपको काम करना होगा, और आपको ट्राफिक कहा ना कहीं से जोह आपको लाणा पड़ेगा, आप चाहे पेस्बूक से लाओ, आप चाहे यूटिव से लाओ, या फिर आप चाहे सोसल मीडिया प्लाटफॉम से लाओ, या प्रूब कि भाई आपको इस तरीके से काम करना है आपको धीरे धीरे ऐसा नहीं कि यहाँ पर देख सेट कि एक महीने के अंदर जो है ईसको मैं सार्च करके दीखाऊंगा तो इस बात को पता अगर एक बार रंग कर जाए तो कितना दिन तक ठीक है यह साइट ममनाया थी उसके बाद लख बन लेज़े 15-20 दिन के बाद यह second number पे आ था आभी भी यह rank कर रहा है 11 number पे ठीक है बट अगर हम इसका URL को copy करें इसका URL को हम यहां से copy करेंगे ठीक है और sorry यार अभी यहां पर यह जो URL दिख रही हो यह कोई WordPress का URL नहीं था बट जब मैंने site को बनाया था तो यह था WordPress के उपर अभी यहां पर यह जो URL बन चुका है open link open link के उपर मैं करता हूँ click अभी आप लोग को पता लग जागा है यह site crash है यहां पर देखो यह site crash है 404 का e-road दिखा रही है ठीक है तो यह site crash है तो फिर भी यहां पर rank बना हुआ है फिर भी यहां पर rank बना हुआ है अब लोग को पता लग गया है जो मैं बता रहा था कि Google पर अगर एक बर आप rank कर जाओ तो यह rank कभी घरता नहीं है ठीक है मतलो कभी घरता नहीं है ऐसा नहीं है कुछ दिन तक चलता है मतलो 5-6-7 माहिने तक आपको ranking बना रहेगा और उस टाइम आपको मोका मिलेगा पैसे कमने की तो इसलिए अगर आप पैसे कमने के चक्कर में आप मेरे बात को ना मनोगे ना कि लोगों के बाद मनते हो कि हम Facebook से ट्राफिक लेंगे हमारा site कभी monetize होगा ऐसा बिल्कुल नहीं है आप यहाँ पे कम करो आप यहाँ पे भरते रहो content और ट्राफिक कहीने कहीं से drive करते रहो again मैं बता रहा हूँ कि जैसे आपका ट्राफिक आएगा और ऐसे आपका organic search बढ़ेगा और ऐसे आपका जो है ranking भी यहाँ पे जाएगा ठीक है अगर आप इन फ्यूचर कभी मेरे वीडियोस देखोगे न तो मैं इस तीज को जीगेट करूँगा यहाँ पे देख़तकी 26 नमबर पे रैंक कर रहा है तो मैं इस तीज को दिखाऊँगा कि कब कहां पे रैंक किया हुआ है जब फास पे आएगा डेफिनि को फ्रिभर करता हूँ यहाँ पे देखो कितना अच्छा है मेरे को बहुत अच्छा लगता है क्वालीटी सब्सक्राइब देख सकते हैं कि मेरे मेरे साइट के अंदर सिर्फ दो ही पोस्ट है ठीक है और यहाँ पे देखो और भी एक चीज है इसके अदर मैं आप लोग को विदो को सीखा है हुँ, बहुत सारे एक मिनुट मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे यह था medium.com के अंदर भी इस post को besher करके रखाओं, और यहाँ पे देख सकते ह हुआ है, मेरा medium.com का images यहाँ पर rank कर रहा है definitely यहाँ पर देख सकते कि मैंने image SEO के बरह में बात किया हूँ कि image SEO करो यार तब यहाँ से भे traffic आपको मिलेगा अगर किसी ने यहाँ पर क्लिक करगा मैं आगर यहाँ दिखाता हूँ कि कि किसी ने यहाँ पर क्लिक किया लोड हो चुगा है तो यहाँ पर देखो कुछ इस प्रकार से चीज़े मैंने post करके रखा हूँ यहाँ पर आदा से भी ज्यादा मैंने कम से कम बहुत कुछ यहाँ पर कर चुका हूँ ठीक है उसके बाद यहाँ पर मैंने continue reading का बटन लगाया हूँ ठीक है तो यहाँ पर आपको बहुत कुछ हो जाएगा और भी यहाँ पर बहुत सारा इमेजेस मेरा रैंक किया हुआ है और भी देख सको आप काम करते रहो आपको definitely ranking हुआ ऐसे नहीं कि आप आज काम करोगी मतलब website का फंडा ही ऐसा है कि आप काम करो यार आपको result कभी ना कभी मिलेगा ठीक है ब अब आपको मतलब यहाँ पर देख सकते हुआ कि मेरा यह भी इमेज है यहाँ पर लोगों ने क्लिक करेंगा तो सीधा मेरे साइट पर जाके लेंड करेंगा यहाँ पर लोगों ने क्लिक किया तो सीधा मेरे इस पोस्ट पर जाके लेंड करेंगा ठीक है तो I hope कि आप लोग उसका है, कंबेरिजन देख सकते हो कि 6 के अंदर है, तो बहुत बढ़िया है, और मेरे ख्याल से मैं जो काम कर रहा हूँ, सही कर रहा हूँ, अगर आप मेरे को फॉलो करते हो, इस तरीके से काम कर सकते हो, तो कीजिए, आपको डेफिनेटली फायदा होने वाला है, आपको बहुत कुछ मदद मिला है, इतना जुगार से इतना मेनस इस वीडियो को बना के लिए, एक लाइक तो बनता है, चलिए बहुत खुछ रहिए, दूसरों को ठेट सरे खुशे आपाटते रहिए, और ऐसे कमाल की वीडियो देखने के लिए मेरे साथ जुड़ सकते हो, चलिए मैं मिलता आगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सच में बहुत ही खुछ रहिए, बाई